दोस्तों, Nupur Sharma के इश्यू को लेकर मुस्लिम कम्युनिटी द्वारा लगातार ये मांग की जा रही है कि Nupur Sharma को कम से कम गिरफ्तार करना चाहिए और कुछ लोग ये भी मांग कर रहे हैं कि इतनी बड़ी गलती की वजह से Nupur Sharma को फांसी होनी चाहिए। अब इस पर कई सारे सेकुलर हिंदू भाई हमसे कमेंट बॉक्स में ये सवाल कर रहे हैं कि भाई ऐसे में हमें Nupur Sharma के समर्थन में खड़े होना चाहिए या उसका विरोध हमें करना चाहिए। दोस्तों, मुझे लगता है इस देश का हिंदू हमेशा से ही इंसाफ पसंद रहा है और उसी इंसाफ के साथ इस बार भी इस देश के हिंदू भाइयों को Nupur Sharma को कम से कम 40 दिन के जेल की सज़ा पर राज़ी होना चाहिए, क्योंकि अकबरुद्दीन ओवैसी जी ने जब हिंदू देवी देवताओं का अपमान किया था, गणेश जी का मजाक उड़ाया था, तब उन्हें भी 40 दिन तक करीब करीब सज़ा हुई थी। तो उसी इंसाफ के साथ हिंदू भाइयों को भी इस पर राज़ी हो जाना चाहिए कि Nupur Sharma को कम से कम 40 दिन तो जेल की सज़ा मिले। लेकिन उसके बाद अगर मुसलमान भाई ये चाहेंगे कि Nupur Sharma को कम से कम 10 साल की सज़ा तो मिलनी चाहिए, तो उस वक्त हिंदू भाई भी ये मांग कर सकते हैं कि ओवैसी जी को भी कम से कम 10 साल की सज़ा मिले। तो चाहे जो भी हो, दोनों को ही बराबर सज़ा मिलनी चाहिए और दोनों के साथ ही सेम जजमेंट होना चाहिए, क्योंकि कोई भी धर्म भारत में कम या ज़्यादा नहीं है, इसलिए दोनों ही धर्मों का बराबर सम्मान करते हुए दोनों को ही बराबर सज़ा देनी चाहिए। अगर दोनों के इंसाफ में थोड़ा सा भी भेदभाव किया गया तो इश्यू फिर सालों तक चलता रहेगा, इसलिए दोनों के साथ बराबर इंसाफ होना चाहिए, तब जाकर ही इस देश की हिंदू और मुस्लिम कम्युनिटी शांत हो पाएगी। Thank you so much guys.